सो, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एक डायनेमिक वेबसाइट बनाने की, जिसमें हम हमेशा एक dynamic content को सेंड करते हैं। बट यहाँ पे मैंने लिखा है hello world, this is my first page and website with the Express J S with S S R. लेकिन मैं जब भी इस पेज को विजिट करूंगा मुझे हमेशा एक जैसा कंटेंट ही मिलेगा। इसको मैं डायनेमिक कैसे कर सकता हूँ? बहुत आसान है। Let's create a variable here. For example मैंने एक वेरिएबल बनाया जिसको मैंने यूजिंग बनाया लेट, क्योंकि मैं उस वेरिएबल को चेंज करने वाला हूँ। मैंने यहाँ पे कहा रिक्वेस्ट काउंट नाम का एक वेरिएबल बनाया जिसको मैंने जीरो से असाइन किया। ओके, देन जैसे ही मैं इस, इस वेबसाइट को रिक्वेस्ट सेंड करूंगा, मैं क्या करूंगा, रिक्वेस्ट काउंट को प्लस वन कर दूंगा। मैंने कहा रिक्वेस्ट काउंट प्लस प्लस। इससे होगा ये कि अभी ये ज़ीरो था, ये वन हो जाएगा। एंड देन मैं यहाँ पे सेंड करूंगा एक एच वन, मैंने कहा हेलो वर्ल्ड, एंड देन मैं यहाँ पे सिंपली एक एच टू ऐड करना चाहता हूँ। मैंने कहा हेलो वर्ल्ड, मैं यहाँ पे एच टू ऐड करूँगा। मैं इसे मल्टी लाइन स्ट्रिंग क्रिएट कर सकता हूँ like, like this. And then let's create H two, H two like this, इस तरह से। ओके, मैं चाहता हूँ कि जो रिक्वेस्ट काउंट है वो मुझे दिखाई दे। मैं यहाँ पे बताऊंगा, मैंने कहा request count is equals to, यहाँ पे मुझे एक स्ट्रिंग है, मैंने एक स्ट्रिंग बनाया टेम्पलेट इंजन से, इसके अंदर मैं डायनेमिक वैल्यू इंसर्ट कर सकता हूँ like this. And then simply I will add request count like this. मैंने यहाँ पे क्या किया, आप जितने बार रिक्वेस्ट सेंड करोगे उसका काउंट प्लस प्लस होगा एंड देन वो हम यहाँ पे सेंड कर रहे हैं। इसका मतलब क्या है, मुझे पेज में दिखेगा कि कितनी रिक्वेस्ट मैं सेंड कर चुका हूँ अपने वेबसाइट को। लेट्स सी, यहाँ पे मैंने पेज को रिलोड किया तो एक रिक्वेस्ट हो गया, मैंने पेज को फिर से रिलोड किया दो रिक्वेस्ट हो गए, फिर से रिलोड किया तीन रिक्वेस्ट हो गए। अगर मैं सेम वेबसाइट को एक इनकॉग्निटो मोड में जाके विजिट करता हूँ तो मुझे वहाँ दिखेगा कि रिक्वेस्ट काउंट फोर। इसका मतलब ये है कि आप कितने भी रिक्वेस्ट को सेंड करो वो नंबर वहाँ पे इंक्रीज होता जा रहा है। यही तो है एक डायनेमिक वेबसाइट, जहाँ पे हम अपने वेबसाइट का डेटा डायनेमिकली चेंज कर रहे हैं, ये एक स्टैटिक डेटा नहीं है। तो हर रिक्वेस्ट में डेटा यहाँ पे चेंज हो रहा है, which is dynamic website, right. तो इस तरह से बनाते हैं हम एक डायनेमिक वेबसाइट। बट यहाँ पे दिक्कत ये है कि ये तो बहुत छोटा सा पेज है जहाँ पे मैंने सिर्फ एक वेरिएबल को प्रिंट किया, हमें यहाँ पे बहुत सारा डेटा है जो कि डायनेमिकली आएगा। क्या मतलब, फॉर एग्जांपल मैं एक वेबसाइट विजिट करता हूँ एग्जांपल के लिए अमेजॉन डॉट इन, इस पे मैंने इस पेज को विजिट किया। फॉर एग्जांपल ये पेज, इस पेज में आप देखोगे कुछ कंटेंट है, राइट। यही सेम पेज फिर से आएगा लेकिन डिफरेंट कंटेंट के साथ जब मैं दूसरे प्रोडक्ट को विजिट करूँगा तो आप देखोगे दोनों पेज ऑलमोस्ट सेम है, दोनों पेज ऑलमोस्ट सेम है, बट इसका डेटा चेंज हुआ है। वही चीज़ हमने यहाँ पे किया था कि हम डेटा को चेंज कर रहे थे जो कि ट्वेंटी थ्री था, बट ये बहुत सिंपल सा डेटा है जहाँ पे एक नंबर है। बट इस तरीके से बहुत सारा डेटा अगर हमको चेंज करना है तो हम ये तरीका नहीं अपना सकते क्योंकि ये बहुत लेंदी हो जाएगा। और एक प्रॉब्लम ये है कि हम JavaScript में एच टी एम एल लिख रहे हैं जो कि सही तरीका नहीं है। तो हम एच टी एम एल फाइल्स को अलग से बना सकते हैं जहाँ पे हम एच टी एम एल लिखेंगे एंड देन इन फाइल्स को हम सर्व कर सकते हैं ब्राउजर में, जो कि बहुत आसान होगा हमारे लिए। तो ये चीज़ करते हैं। इसको कैसे करेंगे, let's serve H T M L pages from here. तो एच टी एम एल फाइल अलग बनाएंगे, उसमें लिखेंगे एच टी एम एल एंड उस फाइल को यहाँ से हम सेंड करेंगे। Let's see how it works.